Dear students, मैं द्विंदर सिंग चैल, साइंस मास्टर, सरकारी हाई स्कूल, शेरगड, डिस्टिक फाजल का आप सब्दा स्वागत करदा हाँ प्यारे विद्यार्थियो, आज जैसी जमात दस्मी दा पार्ट परावर्तन अते अपवर्तन इस पार्ट विच्छों रिफ्रेक्शन पाव अपवर्तन अते उत्तल लेंस राही रे डायग्राम्स बनोने सिखांगे विद्यार्थियो, प्रकाश दा कोई एक गोण मेनो दसो शाबाश, प्रकाश हमेशा सिधी रेखा विच चलदा है विद्यार्थियो, जेकर प्रकाश दी कोई किरण चमकीली सता पाव, मिरर्द नाल्ट करावे, तकी होवेगा? वेरी गड, जिनने डिगरी दे कोणते हो, मिरर नाल्ट करावेगी, उनने डिगरी दे कोणते ही, वापिस मुड़ जावेगी इस वर्तारे नुँ असीं की कहन दे हाँ, चाबाश, दिस इस कॉल्ड, रफ्लेक्शन अफ लाइट, परावर्तन दा निया, विद्यार्थियो, जेकर, तुहानु में एक काच़दा ग्लास देमा, अधा उसनु पाणी नाल पार देमा, ते उस दे विच एक पैंसल राखद एक क्यों होया, ए होया अपवर्तन या रिफ्रेक्शन कारण, तब दियार्थियो, आज जैसें इस लेक्चर दे विच अपवर्तन अते उत्तर लेंस राही रेड्रेक्शन पारे जाना के, दियार्थियो जी में तुसी स्लाइट दे विच देख रहे होंगे, इगल सही है कि प्रकाश सिदी रेखा विच चालदा है, पर जदों कोई प्रकाश दी किरण, एक माध्यम तो इसे दूसरे माध्यम दे विच एंटर कर दी है, पाव विरले तों संगने माध्यम प्रवेश करे या संगने तों विरले माध्यम दे विच जावे, ता ओ प्रकाश दी किरण आ बहुत ऐसी या एक्जाम्पल्स ने जिड़े अपवर्तन कारण हुन दे हन जिमे की मिराज या जिड़ा तो नुमे उदारन दस्या काप दे विच पाणी पाओ उस विच पैंसिल रुखो वो टेडी परतीत हुन दी है या रेंबो जिसने उसी सतरंगी पीइंग कहन दे हन या प्रयोग काच दी सलेब ना रिफ्रेक्षन नू समझना एस सारा उसी अपने सदकार योग अधिहापक साहबान दी निगरानी हेट प्रयोग कीता होना असी इस प्रयोग नाही वी रिफ्रेक्षन नू या अपवर्तन नू समय देहा दिया थियो जिमे तुसी स्क्रीण दे देख रहे हो काच्च संग्ण माद्यम है उस देख चारों तरफ हवा है में प्रिरल चेंज देख रहे हैं आपर प्र eux दिक्वा से डिकरन ब्याकशस, ब्दिच परविशन आख कर रही है इसनो असी कहने हां incident ray black color दी ये line n o n dash ये अभिलंब है incident ray अभिलंब दे नाल एक कौन बढ़ों दी है जिसनो असी आई नाल दर्शाओं ने हां that is incident angle और जिमे की साहनों पता है प्रकाश दी किरण हमेशा सिदी रेकाच जान दी है ता इस प्रकाश दी किरण नू सिद्धे ही जाना चाहिदा सी जिमे की dotted line च दखाया गया पर एथे माध्यम बदल गया अव ए प्रकाश दी किरण विरले माध्यम हवा तो संगणे माध्यम च प्रवेश कर रही है तोसी देख रहे होंगे ए अपने पाथ तो विचलित हो गई अभिलंब दी तरफ चुक गई ओन ए प्रकाश दी किरण संगणे माध्यम पाव काच तो दोबारा फिर विरले माध्यम विच जावेगी तो आसी देख रहे हों ए प्रकाश दी किरण अभिलंब तो दूर हट गई ते इसने अभिलंब दे नाल एक एंगल भी बनाया जिसनो असी ए नाल दर्शाओने हा ए किरण जेड़ी होन संगणे माध्यम तो विरले माध्यम विच गई है इसनो असी कहने हाँ इमर्जन्ट रे ते एंगल जिड़ा है अभिलंब नाल बनाओ दी है जिसनो असी ए नाल दर्शाओने देख एंगल और विध्यार्थियों सी देख या जदों प्रकाश दी किरण विरले माध्यम तो संगणे ची प्रवेश कीती ता वो अभिलंब दी तरफ चोक गई जदों वो संगणे तो विरलेच गई ता वो अभिलंब तो दूर हाट गई यही है प्रकाश दा अपवर्तन या रिफ्रेक्शन ओफ लाइट कोन आई ते कोन इज़ाँ इन्सिड़न्ट एंगल यह हमेशा एक दुज़े दे बराबर हुन दे हाँ जे कर आई 45 डिग्री है ता ई वी 45 होवेगा जे आई 60 डिग्री है ता ई वी 60 डिग्री होवेगा यह हुन दा है प्रकाश दा अपवर्तन या रिफ्रेक्शन ओफ लाइट कोन विद्यार थी हो असीं convex lens रही image formation दे बारे ray diagrams दे बारे बढ़ांगे उस तो पहला साननू convex lens दे कुछ points दे बारे जानकरी होनी चाही दिया anatomy of convex lens विद्यार थी हो convex lens दे बेल कुल के इंदर देवे जिसनो असी ए नाल दर्शाया है जिसनों उनार भी असी दर्शाद देने हाँ यह है lens दा के अंदर center of lens और lens दे के अंदर तो खबे अते सज्जे दोनों तरफ समान दूरी ते या तो 2 cm या एक के जिनना भी रखना है right and left दोनों तरफ उसी capital F देख रहे होंगे this is focal point of convex lens next focal point तों समान दूरी ते पाव जेकर A तों F दी दूरी 2 cm रखी है ता F तों C दी दूरी भी 2 cm ही होवेगी दोनों तरफ C नाल दर्शाया गया है that is center of curvature lens दा वक्र दा केंद्र small f small f नाल दर्शाया गया है focal length आव लेंस दी focus दूरी last thing that is R जो है radius of curvature जिसने सी 2 f नाल भी दर्शाया होने है C that is 2 f आलसो focus तों जस्ट डबल ता एक कुछ points ने जिडे ray diagram बनाओन विले त्यान रखने हैं एक last important गल बिलकुल के इंदर दे वेच तो आनू एक का black color दी straight line नज़रा रही हो वेगी that is principal axis of lens lens दा मुख तूरा एक कुछ points हमेशा याद रखने हैं जदों भी तुसी convex lens रही ray diagrams बनाओने हैं विद्यार्थियो कुछ होर नियम हैं जेडे ray diagram बनाओन वेडे तुसी हमेशा याद रखने हैं दो तिन नियम हैं जिनना दे विच्चों कोई दो नियम सानूं ज़रूरी होंगे ray diagram बनाओन दे ले आओ थोड़ा इना ते भी गौर करिए सब तुँ पहला जिमे की तुसी स्क्रीन विच देख रहे होंगे आ black line ए साड़ा lens दा है मुख तुरा होन आ साड़ी object पही है red color मुख तुरे दे समानतर object तों जड़ी वी किरण आओगी ओ lens तों गुजरन तो बाद उस दे focus तों होके गुजरेगी यह पहला नियम है now second object तो आनवाली प्रकाष दी जड़ी वी किरण focus तों होके गुजरेगी ओ lens तों गुजरन तों बाद मुख तुरे दे समानतर हो जावेगी यह दूसरा नियम है now third one तीसरा नियम object तों आनवाली प्रकाष दी जड़ी वी किरण lens दे के इंदर तों जावेगी अब lens दे के इंदर तों जेड़ी वी प्रकाष दी किरण जावेगी वो सिद्धी क्रॉस हो जावेगी यह तीसरा नियम है आ तिन्नों नियमां दे विच्चों कोई भी दो नियम असी अपलाई करने हैं जड़ों भी रे डायग्राम बनोने हैं इद्याथियो जी मैं कि तुसी स्लाइड बिच देख रहे हूं सानों को जो पोजीशन्स देती हैं जान गियां जिन्ना उपपर असी अब्जेक्ट नों रखके image दी formation करनी है पहली पोजीशन जड़ों ऑब्जेक्ट सादी infinity या अनांतते हैं दूसरी जड़ों सादी object beyond 2f मतलब 2f तों पिछे हैं तीसरी पोजीशन जड़ों ऑब्जेक्ट सादी 2f दे उपर हैं चौत्थी पोजीशन जड़ों object सादी 2f अते f पाव focus दे विचकार है पंजमी पोजीशन जड़ों object सादी f पाव focus दे उपर है तीछे मी position जड़ों सादी object f अते o पाव focus अते lens दे के अंदर दे विचकार के ते अई है ता ए 6 positions हान जिनना उपर असी ray diagrams नो बढ़ाना है object दी image देखनी है ते उस दे गोण positions nature दसनी हान आव शुरू कर दे हां एकवर फेर विद्यातियों ओ तेन नियम जिनना दे विच्चों कोई दो apply करके असी ray diagram बनावने हान ओना नो एकवर दोहरा लेने हाँ सब तो पहला नियम जेडी भी परकाश के रण this one मुख तुरा black line मुख तुरे दे जेडी भी परकाश दी के रण object तो मुख तुरे दे lens दे के इंदर तो होके गुजरेगी उसे दी cross हो जावेगी यह दूसरा नियम है ते तीसरा जेडी भी परकाश दी के रण object तो आनवाली lens दे focus तो होके गुजरेगी ओ lens तो cross करन तो बाद मुख तुरे दे समानतर हो जावेगी आ तेन नियम हमेशा याद रखे हैं इनन तेन नियम दा विच्चों कोई भी दो नियम यूज करांगे असी ray diagram बढ़ाओं दे लिए शुरू कर दे हां सब तो पहली position जदो object साढ़ी अननत ते है infinity ते है या far away बहुत जादा दूर है अब द्यारती हो दो नियम असी apply कर दे हां सब तो पहला नियम की कहनदा है जड़ी वी प्रकाश दीके रण object तो सिद्धी आ रही है मुक तो रेदे समानतर ओके तो गुजरूगी very good ओ लेंस जो cross करने तो बाद उस दे focus तो होके गुजरेगी पहला नियम दूसरा नियम होन ट्राइ कर दे हैं जड़ी वी प्रकाश दीके रण लेंस दे के इंदर तो होके गुजरेगी उस सिद्धी cross हो जावेगी नहीं हो नसी देख्या आ ओ पॉइंट है जिस उपर दोनों के रणा एक दुजे क्रोस कर रही हां प्यारविद्यात्यो जड़ों भी प्रकाश दियां केरना एक्चुली वास्तव देवेच साननों क्रोस कर दियां दुजे पासे नजर आउन गियां ओ इमेज हमेशा रियल होवेगी वास्तविक होवेगी दूसरी गल और असी देख रहे हैं इमेज दी पोजीशन किते बनी वो फोकस दे बनी एफ दे बनी जदो वस्तु साड़ी अनातते है उस दी इमेज फोकस दे बनूगी रियल पाव वास्तविक बनूगी ते बहुत ज़्यादा छोटी डिमिनिश्ट, पोईंट साइज्ट बिंदू आकार दी इमेज बनूगी रियल डिमिनिश्ट ते इनवर्टेड पाव उल्टी होएगी ता पाव की होया जदो साड़ी वस्तु अनातते है ता उस दी इमेज या उस दा प्रतिबिम्ब उत्तल लेंस्टों क्रोस करें उत्त बाद फोकस ते बनेगा वास्तविक बनेगा इनवर्टेड पाव उल्टी इमेज बनेगी ते हाईली डिमिनिश्ट पाव बिंदू वरगी इमेज सनुप्राप्त होएगी और चाल दे हाँ दूसरी पोजीशन वाल जो दो एफटों पिछे है और ओही दो नियम पहला नियम जेड़ी परकाश दीके रण इस वस्तुतों मुक्तोरे दे समान तरह रही है ओ लेंस्टों क्रोस करें तो बाद फोकस तो होके गुजरेगी पहला नियम दूसरा नियम अबजेक्ट तो आणवाली परकाश दीके रण जदो लेंस्टों के इंदर तो गुजरेगी तो उससे दी क्रोस कर जाएगी तासी देख देहां अद दोनों लाइन्स इस पॉइंट ते एक दुजनों क्रोस कर रही हैं जदों भी एक्चिल विच दोनों लाइन्स क्रोस करनगी है ताँ इमेज रियल होवेगी वास्तविक होवेगी और गल कर देहां इमेज दी पोजीशन की है जेकर असी गौर करिए इमेज साठी एफ अते दो एफ दे विच कार बनी होई है इस दी पोजीशन की होई बिट्वीन एफ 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 नेक्स्ट आ साठी ऑबजेक्ट है तो आ साठा इमेज है आसी देख रहे हैं इमेज या प्रतिबिम्ब साठी वस्तुदे आकार तो शोटा है ताँ जदों भी ऑबजेक्ट बियाउन टू एफ मतलब दो एफ तो पिछे है ताँ पहली गल प्रतिबिम्ब वास्तुदे एक रियल बनेगा दूसरी गल दूस्तुदे आकार तो छोटा बनेगा तीसरी गल उस दी पोजीशन एफ टू अते टू एफ दे विचकार होवेगी होन एए इमेज सिद्धी है या उल्टी आसी देख रहे हां कि मुक तुरे दे नीचे दी तरफ इमेज बनी है ताँ ए इन्वर्टेड या उल्टा प्रतिबिम्ब होवेगा आव जो दो वस्तु टू एक ते है ताँ उस दा प्रतिबिम्ब रियल बनेगा उल्टा बनेगा एफ अते 2 एफ दे विच्कार बनेगा ते वस्तु दे अकार तो छोटा बनेगा और अगली position देख दे हां वेन आबज़ेक्ट इस एट 2 एफ पाव जो दो वस्तु 2 एफ दे है पाव दिस वन ऐसाडी object है जो दो एफटे पई है ए बी नाल इसनों दर्शाया गया है वही दो नियम पहला नियम वस्तू तो आउन वाली परकाश दे के रण जो मुक तो रेदे समानतर है ओ लेंस जो क्रॉस करने तो बाद उस दे फोकस दो होके गुजरेगी ये object तो आउन वाली परकाश दे के रण जो लेंस दे के इंदर तो गुजरेगी उसे दी क्रॉस कर जावेगी तो ये दोनों के रणा असी देख रहे हैं कि इस पॉइंट थे एक दुजे नों काट दिया नजर आ रही है हन और इस नाल देखके प्यारे विद्यार्थियों तुसी खुद में नों दसना है कि image दी properties की हान और असी देख रहे हैं कि दोनों lines actually एक दुजे नों cross कर रही है that means image real होवेगी उस दी position की है दो f दे उपर object साड़ी दो f दे ही पाई है ति उस दा image भी 2 f दे ही बन रही है कौन गल कर दे हैं size दी जिस अकार्दी साड़ी object है उससे अकार्दा सानू प्रतिबिम्ब 2 f दे प्राप्त हो रहा है इस तो पागी है when object is at 2 f इमेज पहली गल real होवेगी दूसरी गल बस्तुले अकार्दी होवेगी तीसरी गल उस दी position 2 f दे उपर है ते असी देख रहे हैं कि प्रतिबिम्ब उल्टा बना है inverted होना है और next position ते उने हैं when object is between 2 f and f ज़दो सड़ा object 2 f अते f दे विचकार है जिमे कि तुसी screen विच देख रहे हो ओही दो नियम a 60 object है a b जो 2 f दे विचकार है पहला नियम object तो आनवाली परकाश दे के रण जो मुक तो लेदे समानतर है वो lens तो गुजरन तो बाद focus नो जाएगी दूसरा नियम object तो आनवाली परकाश दे के रण जो lens दे के अंदर तो होके गुजरेगी उस सिद्धी उजर जावेगी असी देख दे हाँ आप वाइंट है a dash जिस उपर ए दोनों के रण एक दूजे नों क्रॉस कर दिया नजर आ रही है हाँ और वास्तव वेचे के दूजे नों क्रॉस कर दिया हाँ ता image केड़ी बनेगी real, very good दूसरी गल असी देख रहे हाँ image inverted है फुल्टी है दीसरी गल वस्तू दे अकार object दे size दो साड़ी image दा size वड़ा है चौत्थी गल उस दी position असी देख रहे हाँ कि वस्तू दा प्रतिबिम object दी image 2F तो पिछे बन रही है ता प्यारे विद्यार्थियू जदों भी साड़ी object F दे 2F दे विचकार होवेगी ता उत्तर lens तो बने होया प्रतिबिम वास्तविक होवेगा उल्टा होवेगा वस्तू दे आकार तो वड़ा होवेगा तो उस दी position 2F दे पिछे होवेगी और गल कर दे हाँ next position दी जदों साड़ी वस्तू या object F दे है focus दे है जे मैं किसी screen दे विच देख रहे है साड़ी object F पाव focus दे है वही दो नियम पहला नियम मुक्त दे समानतर के रण lens तो गुजरन तो बाद focus तो हो कुछ जागी दूसरा नियम object तो आन वाली पर काश दे के रण lens दे के अंदर तो होकर जेकर गुजरेगी तो उसे दी जाओगी विद्यार्थियों से देख रहे हैं एक दुझे दे बिलकुल समानांतर जा रहे हैं हन पाव एक दुझे नों कट दी है नजर नहीं आ रहे हैं इस कंडिशन दे विच image वास्तविक बनेगी inverted probability बनेगी highly enlarged बहुत वड़ी बनेगी अते अनंत दे उते बनेगी क्योंकि दोनों पर काश दिये के ना एक तुझे दे समानतर जा रहे हैं तो एक image infinity दे बनेगी अनंत दे बनेगी और साधी next position when object is between f and o पाव focus अते lens दे के इंदर दे विचकार जेकर साधी object है this is our object जो focus अते lens दे के इंदर इन दे विचकार है और असी देखते है image कैसी बनेगी नियम होगी पहला नियम object तो आन वाली प्रकाश दे के रहे हैं जो मुक तो रेदे समानतर है वो focus तो होके जाएगी ते जेड़ी प्रकाश दे के इंदर तो गुजरेगी उसे दी cross कार जावे होड़ आसी देख रहे हैं एक दूसरे तो दूर हट दियां नजर आ रहे हैं पाव इस तरफ दिस साइड एक प्रकाश दियां के रहना एक दूजर नहीं कटन गियां फिर सानु की करना पर वेगा एथे असी इना प्रकाश दियां के रहना नो प्राई करांगे की एक पिछे दी तरफ के ते जोड़ दियां हैं कटन गियां ता जेकर असी इना लाइन नो dotted line रही पिछे नो वदाने हां ता असी देख दे हां की इस position दे उपर जाके एक दूजर नो कट दे हां जदों भी actually raise एक दूजर नो ना कटन ते उना नो dotted line रही पिछे नो वदा के जिकर एक दूजर नो कट दे हां ता ऐसे प्रत्विम्ब हमेशा वर्चुल हुन दे हां अबासी हुन दे हां ता जदों वस्तु साड़ी F अते O दे विचकार है ता पहली गल सानू इमेज वर्चुल मिलेगी दूसरी गल आ साड़ी object दा size है ते आ साड़ी image दा size असी देख रहे हां की प्रत्विम्ब वस्तु दे आकार तो वड़ा है दूसरी गल clear होई ते तीसरी इस दी position की है विध्यार्थियो जिम्ब की तुसी देख रहे होंगे जिस तरफ साड़ी object पई है उससे तरफ साड़ी image भी बनी है ता जदों वस्तु F अते उपाव फोकस अते लेस्दे के इंदर दे विचकार होवेगी पहली गल साड़ी image वर्चुल बनेगी अब 80 बनेगी क्योंकि lines are not actually crossing each other lines एक दुझे नों वास्तवच काट नहीं रहे हैं उन्होंनों उसी पिछे दी तरफ वदा के cross करवाया है दूसरी गल वस्तु दा प्रतिबिम erect पाव सिद्धा बनेगा क्योंकि मुख तुरे दे उपर दी तरफ बन रहा है object तो वड़ा प्रतिबिम बनेगा ता एसी कुछ positions जिन्ना दे उपर असी convex lens दिया image नों बनाया आज दे पार्ट दे विच असी reflection बारे जाने आ convex lens तो वक वक position दे उपर image formation करने सिखी मैं आस करदा हां आप सब नानू समझ आ गई होवेगी thank you very much stay home stay safe तो बनाया है झाल